आज के वीडियो में हम भात करने वाले हैं अगर आप WhatsApp यूज करते हैं वाटसप पर आप किसी की DP चेक करते हैं जैसे बहुत सारी DP होती हैं किसी भी परसन की आप उस DP को जो है यहाँ पर स्क्रीन शोट लेने का ट्राय करते हैं जैसे आप देख भी सकते हैं यहाँ पर लेने क बीसकते हैं आप इसका स्क्रीन शोट लेने का ट्राय करूंगा तो मुझे यहाँ पर बार बार यहीं प्रावलम आएगी देश को बेंगे कैसे यूज कर पाइंगे उस dp को मैं आपको बता देता हूँ तो इस video मैं तक बने रहेगा वीडियो अच्छी लगे तो like कर देना चैनल को subscribe कर देना सो आपको करना क्या है screenshot लेने के लिए उस dp को use करने के लिए आपको जो है स्क्रीन शोट मैंने ले लिया है अब आपको करना क्या है यहां से यह screenshot है इसको crop कर लेते हैं कुछ इस तरह से जो भी dp थी dp तक इसको crop करेंगे सिर्फ dp रखेंगे गाइस ठीक है जैसे यह मैंने इसका crop कर लिया है अब crop करने के बाद इसको ok करता हूँ अब जो profile थी आप देख सकते हैं इसको use कर पाएंगे मैं आपको दिखा देता हूँ मेरे gallery में save हो चुकी होगी अभी तक देख सकते हैं यह वो dp थी आप मेरे profile में आप देख मेंगे मिल जाएगी मैं इसको लगा भी सकता हूँ अपने whatsapp profile पर कोई problem नहीं है अगर आप कोई problem आती है whatsapp dp का screenshot लेने में तो आप ऐसे ही कर सकते हैं screenshot ले सकते हैं तो guys आज के वीडियो में इतना ही मिलते हैं next video में till the way take care love you